सर ये ट्राइनाकुलर microscope है, हमने इसको वीडियो पे कैसे चेक करना है या microscope का पूरा पूरा डिटेल मैं आपको बता रहा हूँ, कहाँ से आपको यूज़ करना है और कैसे उस पर लाइव प्रोग्राम देखनी है। यहाँ यहाँ से ये वायर है लीड पावर का, यहाँ से स्विच ऑन कर लेना है। ये लो, जैसे ये ऑन हो गया लाइट, ये एलईडी है, ये डिमर लगा हुआ है, ये डिमर है कम ज़्यादा के लिए, बस आपने मीडियम रखना है थोड़ा सा, ठीक है, जिससे कैमरे की प्रॉपर लाइट जाती रहे। और ये हाई मोशन है, ये फाइन मोशन है। और कैमरे का वायर, ये चौदह मेगापिक्सल कैमरा है, इसके हमने वायर यहाँ से लगाकर लैपटॉप में ये इस पोजीशन पे लगाई हुई है, ये इस सॉकेट में, ठीक है। ये फिर मैं आपको अभी ट्राइनाकुलर पे कैसे काम करना है मैं आपको बता रहा हूँ। पहले आपने इसको फाइन कर लेना है, टेन एक्स से स्टार्ट करना है, फिर फोर्टी, फिर हंड्रेड, फिर फोर एक्स, इसी पोजीशन से आपने चेंज कर लेना है, ठीक है। और पहले मैं टेन एक्स से स्टार्ट मैंने फोकस किया हुआ है, अब इसको मैंने फाइन फोकस कर लिया। फाइन फोकस करके ये राइट, ये हो गया, अंदर फोकस क्लियर दिख रहा है। तो इसके बाद हमने जब इस पे स्क्रीन पे जाना है तो इस लॉक को खोलना पड़ेगा, ठीक है। और जो मैंने सीडी में सीडी दी है हमने, इस बॉक्स में सीडी है, जो आपने सॉफ्टवेयर इसका सॉफ्टवेयर लैपटॉप में लोड कर लेना है, जिससे ये प्रोग्रामिंग स्टार्ट हो जाए। और ये टेन एक्स पे टेन एक्स पे आ गया, ठीक है। इसी तरह से आप चेंज करोगे, ये आ गया, इस इससे फाइन कर लो, ये फाइन हो गया, ये फोर्टी पे आ गया। इसी तरह से ये हंड्रेड पे, ये हंड्रेड पे आ गया ना, इसको थोड़ा सा फाइन कर लो, इस इस मोशन से करना है बस, थोड़ा सा फाइन, ठीक है। अभी मैं आपको प्रिंट कैसे लेना है और रिकॉर्डिंग कैसे करनी है वो ऑप्शन भी दिखा रहा हूँ। इसी तरह से आपने फाइव पे कर देना, ये लो, ये हो गए, ये चारों ऑप्शन हो गए, ठीक है। इसके साथ ये सर स्नैप का ऑप्शन है, ये वीडियो वीडियो बनाना है या रिकॉर्ड करना है, जो भी करना है आपने रिकॉर्ड करना है, ये स्नैप का, ये रिकॉर्ड का। इसी तरह से आपने इसका कोई भी वीडियो मतलब प्रोग्रामिंग रिकॉर्ड करना है, स्नैप खींचना है, वो इससे करके आप प्रिंटर से प्रिंटर निकाल सकते हो और इसमें आप सेव कर सकते हो डाटा। जो।